नमस्कार मित्रों, मैं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। आज हम लोग परिवार का अर्थ एवं परिभाषा meaning and definition of family के बारे में अध्ययन करेंगे। यहाँ से आपके डीएलएड, B.Ed semester और अदर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए मित्रों, हम लोग शुरू करते हैं परिवार का अर्थ एवं परिभाषा। परिवार अथवा घर किसी समाज अथवा राष्ट्र की सबसे छोटी इकाई है। समाजशास्त्र की दृष्टि से परिवार सबसे पहला, छोटा और मूलभूत सामाजिक समूह है। इसमें प्रायः पति पत्नी एवं उनकी संतान संगठित रूप से एक स्थान पर रहते हैं। एक परिवार में एक से अधिक दंपति एवं उनकी संतानें हो सकती हैं, परंतु इनमें रक्त का सीधा संबंध होना आवश्यक है। देखिए मित्रों, यदि हम बात करें परिवार के अर्थ के बारे में या परिवार की परिभाषा के बारे में, परिवार होने के लिए दोस्तों माता-पिता या बच्चे से उनका सीधा-सीधा रक्त का संबंध होना चाहिए, अनुवांशिकता का संबंध होना चाहिए, यानी कि वे एक दूसरे से रक्त के द्वारा जुड़े हों, अनुवांशिकता के द्वारा जुड़े हों। देखिए मित्रों, परिवार आपके दो प्रकार के होते हैं, एकल परिवार और बृहद परिवार होता है या संयुक्त परिवार जिसे हम कहते हैं। देखिए मित्रों, जो एकल परिवार होता है, एकल परिवार में माता-पिता आते हैं और माता-पिता के अविवाहित बच्चे आते हैं। अविवाहित बच्चे में आपके लड़की या लड़का दोनों हो सकता है। यदि मित्रों माता-पिता और उनके विवाहित बच्चे हो गए तो वे संयुक्त परिवार में चले जाएंगे। जैसे कि माता-पिता और माता-पिता के अविवाहित बच्चे और उनके साथ-साथ अविवाहित बच्चे के दादा-दादी भी साथ में आ जाते हैं तो ये संयुक्त परिवार में चला जाता है। सीधी-सीधी बात होता है कि आपके एकल परिवार में कौन होता है। एकल परिवार में सिर्फ तीन लोग होते हैं, माता-पिता हो गए एक लोग और उनके अविवाहित बच्चे हो गए, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो या दोनों हो। अविवाहित बच्चे हो गए तो वे एकल परिवार में होंगे। यदि माता-पिता उनके अविवाहित बच्चे साथ में दादा दादी या नाना नानी या पूरा आपके चाचा भतीजा सब कोई आ जाता है परिवार में तो यह संयुक्त परिवार होता है। और मित्रों संयुक्त परिवार में भी आपका रक्त का संबंध हो सकता है। यदि मित्रों हम बात करें परिवार की सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, तो यदि मित्रों परिवार की सबसे बड़ी इकाई की बात करें तो आपका समाज होता है, समुदाय होता है। समुदाय जो होता है कई परिवारों का समूह होता है, कई परिवार या घरों से मिलकर बना बनता है, उसे हम समुदाय कहते हैं। और मित्रों राष्ट्र की, देश की या घर की सबसे छोटी इकाई परिवार होती है। यहाँ तक आप लोगों को हम आशा करते हैं समझ में आ चुका होगा। अब हम आगे चलते हैं। परिभाषा है, मैकाइवर तथा पेज ने परिवार को निम्नलिखित रूप से परिभाषित किया है। अति महत्वपूर्ण परिभाषा है। परिवार एक ऐसा समूह है जिसमें स्त्री पुरुष का यौन संबंध होता है, जो बच्चों को पैदा करने और उनके लालन पालन की व्यवस्था करता है। देखिए मित्रों, जो मैकाइवर महोदय हैं, मैकाइवर तथा पेज महोदय यह कहते हैं कि परिवार में इस प्रकार का संबंध होता है कि स्त्री पुरुष जो होते हैं उनमें यौन संबंध होता है और उनके द्वारा जो उत्पन्न किए गए बच्चे होते हैं, जो पैदा किए हुए बच्चे होते हैं, उनका यह दायित्व होता है कि उनका लालन पालन की व्यवस्था करें। इस समूह को, इस संगठन को हम परिवार कहते हैं। अब मित्रों, एक परिभाषा हम बात कर लेते हैं क्लेयर के अनुसार। क्लेयर के अनुसार की बात करें तो परिवार से हमारा तात्पर्य उस संबंध से है जो माता-पिता और बच्चों में विद्यमान रहता है। देखिए देखिए मित्रों, क्लेयर महोदय भी वही कहते हैं कि परिवार से हमारा संबंध इस प्रकार है कि माता-पिता और उनके बच्चों को ही हम परिवार कहते हैं। अब मित्रों, हम बात करते हैं बर्गेस तथा लाक के विचार अनुसार। लाक का विचार अति महत्वपूर्ण है। देखिए मित्रों, परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो विवाह, रक्त या अपनाए गए हैं, रिश्तों में बांधकर एक घर का निर्माण करते हैं। पति पत्नी, लड़का लड़की, भाई बहन आदि की संबंधित भूमिका द्वारा उनमें परस्पर संबंध स्थापित होता है और इस प्रकार से वे सामान्य संस्कृति का निर्माण एवं उनकी व्यवस्था करते हैं। देखिए मित्रों, जो बर्गेस एवं लाक महोदय कहते हैं कि जो परिवार होता है वह विवाह के द्वारा, रक्त के द्वारा या अपनाए हुए या कोई गोद लिए हुए बच्चों को भी या किसी भी प्रकार से रिश्ते में बांधकर जो संबंध बनाए जाते हैं उसे हम परिवार कहते हैं। परिवार में आपके पति पत्नी आते हैं, लड़का लड़की आते हैं जो पति पत्नी से उत्पन्न हुए होते हैं, आपके भाई बहन जो होते हैं यह सभी परिवार के अंतर्गत आते हैं। और मित्रों, हमने ऊपर आपको परिवार की परिभाषा भी बता दी है विधिवत। और मित्रों, यदि हम बात करें कि जो गोद लिए हुए बच्चे होते हैं वह किस समूह में आते हैं, यदि मित्रों हम सीधे सीधे यदि रक्त की बात करें तो रक्त, यदि रक्त संबंध नहीं है तो वह आपके परिवार के संगठन में नहीं आएंगे। लेकिन यदि आप मान्यता प्राप्त भारतीय विधि के अनुसार दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार तो आप उन्हें परिवार की बृहद छोटी इकाई, संकुचित इकाई के रूप में अपनाते हैं और अपना सकते हैं। यदि मित्रों हम बात करें परिवार की बृहद इकाई क्या है, तो जिसमें आपके पूरे परिवार के सदस्य आ जाते हैं, माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, सभी लोग आ जाते हैं। अब मित्रों हम बात कर रहे हैं परिवार के निर्माण का मूलभूत कारण दो भिन्न लिंगियों के दाम्पत्य जीवन में बंधन की इच्छा है। दाम्पत्य जीवन को सुखपूर्वक बिताने के लिए वे अपने एक घर बनाते हैं और उसमें एक साथ रहते हैं। दाम्पत्य जीवन द्वारा ही वे अपने वंश की वृद्धि करते हैं। परिवार में बच्चे के बच्चे के प्रवेश से उनका पालन पोषण का दायित्व बढ़ता है। इस उत्तरदायित्व का निर्वाह पति पत्नी संयुक्त रूप से करते हैं। युवक होने पर बच्चे दाम्पत्य जीवन में प्रवेश करते हैं और और या तो माता पिता के परिवार में रहकर संयुक्त परिवार का निर्माण करते हैं या अपना अलग अलग परिवार बनाते हैं। दो या दो से अधिक सहोदर एवं उनकी संतानें भी संयुक्त परिवार के सदस्य हो सकते हैं। इस प्रकार परिवार के पुरुष सदस्यों में रक्त का संबंध हो, होना दूसरे मूल तत्व होता है। भारतीय परिवारों की तीसरी विशेषता यह है कि उसके सदस्य परिवार की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति करना अपना कर्तव्य समझते हैं।
अपने संयुक्त उत्तरदायित्व की पूर्ति के लिए वे कार्य का विभाजन करते हैं। किसी भी स्थिति में उनमें प्रेम और सहयोग रहता है। जब उसमें ये भावनाएं समाप्त हो जाती हैं तो परिवार टूट जाता है। इस समस्त विवेचना के आधार पर परिवार की परिभाषा कुछ इस प्रकार है। इस परिभाषा को मित्रों हम बाद में समझेंगे, उसके पहले हम लोग देख लेते हैं। देखिए मित्रों, जो परिवार का निर्माण कैसे होता है। परिवार का निर्माण पति पत्नी से होता है, दो भिन्न लिंग व्यक्तियों के जुड़ने से होता है। दो भिन्न लिंग के व्यक्तियों के जुड़ने का मतलब होता है दोस्तों स्त्री पुरुष के बंधन से होता है। जब स्त्री पुरुष दो भिन्न लिंग आपस में मिलते हैं, जिसमें आपका दाम्पत्य जीवन की शुरुआत होती है। जब व्यक्ति दाम्पत्य जीवन की शुरुआत करता है, दाम्पत्य जीवन में बंध जाता है, तो दोस्तों उसमें रक्त का संबंध होता है और वे अपने यौन इच्छाओं की पूर्ति के बाद दोस्तों जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनके रहन सहन रहन सहन की व्यवस्था करते हैं, जिसके द्वारा परिवार की परिवार की छोटी इकाई का निर्माण होता है। जैसे कि जैसे कि मित्रों हम बात कर ले, पति पत्नी हो गए, उनके जो अविवाहित बच्चे हो गए, तो दोस्तों जब तक अविवाहित बच्चे हैं, पति पत्नी है, तो यह आपका एकल परिवार है। यदि हम बृहद परिवार या संयुक्त परिवार की बात करें तो दादा दादी को भी साथ ले ले या और और घर के सदस्यों को ले ले जो इनका भी रक्त का संबंध है, जैसे चाचा चाची भी हो गए, ये सभी क्या हो, चाच आपका दोस्तों ये सभी क्या हो गए, ये सभी हो गए संयुक्त परिवार के अंतर्गत। और मित्रों भारतीय परंपरा या भारतीय भारतीयों में अधिकतर यह विद्यमान होता है, यह दिखाई पड़ता है कि इसमें परिवार की एकता को अधिकतर दिखलाई या झलकता है। देखिए मित्रों, परिवार कब टूटता है? जब आपका संयुक्त परिवार होता है और एक दूसरे से संबंध खराब होते हैं तो परिवार टूटना शुरू कर देता है। जो संयुक्त परिवार होता है वह एकल परिवार में टूटता है। जैसे कि मित्रों जो संयुक्त परिवार होता है, आपके दो चाचा एक साथ रह रहे हैं, लेकिन जब परिवार टूटेगा, आपके माता पिता से भी टूटेगा या दादा दादी से भी टूटेगा, तो परिवार एकल परिवार का निर्माण होता है। जिस एकल परिवार में मित्रों माता पिता व उनकी अविवाहित बच्चे ही आते हैं। अब मित्रों इस परिभाषा की हम बात कर लेते हैं। परिवार एक या एक से अधिक उन दंपतियों एवं उनसे उत्पन्न होने वाले बच्चों का सामाजिक समूह होता है, जिसके पुरुष में रक्त का संबंध होता है और जिसके सदस्य एक स्थान पर रहकर संयुक्त उत्तरदायित्व का निर्वाह करते हुए अपना जीवन चलाते हैं। देखिए मित्रों, यहाँ पर यह परिभाषा दी गई, परिवार जो है एक या अधिक, एक या एक से अधिक उन दाम्पत्य एवं उनसे उत्पन्न होने वाले बच्चे जो होते हैं दोस्तों, वह सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। देखिए मित्रों, समूह किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह को हम, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह को हम दोस्तों समुदाय कहते हैं। अब मित्रों हम बात करते हैं समुदाय में कौन कौन से आते हैं। समुदाय में आपके परिवार और बाहरी के लोग आते हैं। लेकिन मित्रों यहाँ पर हम बात कर रहे हैं परिवार की। यदि परिवार की बात करें दोस्तों तो जो स्त्री पुरुष होते हैं दोस्तों, उसमें रक्त का संबंध होता है, जिसके फलस्वरूप बच्चे उत्पन्न होते हैं। और दोस्तों यदि बच्चे अविवाहित हैं और माता पिता हैं तो यह एकल परिवार होगा, और यही जबकि बृहत्तम इकाई के रूप में परिणित होगा तो आपका जो होता है यह संयुक्त परिवार के अंतर्गत आता है। और मित्रों, भारतीय परंपरा और ऐसी परंपराओं के अनुसार, भारतीय परंपरा और पीढ़ियों के अनुसार और दोस्तों जो हमारी मान्यताओं के अनुसार, भारतीय संस्कृति के अनुसार सभी एक सभी संयुक्त परिवार में रहना चाहते हैं। लेकिन वर्तमान में दोस्तों यह दिखाई दे रहा है कि सभी संयुक्त परिवार टूट कर एकल परिवार में विभाजित हो रहे हैं। और दोस्तों सभी व्यक्तियों का, सभी दाम्पत्य जीवन में व्यतीत करने वाले व्यक्तियों का यह उत्तरदायित्व तो होता है कि वह अपना जीवन अच्छे से, जीवन का निर्वाह अच्छे से करे, अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन अच्छे से करे, अपने बच्चे का लालन पालन इस प्रकार करे कि वे समाज में अच्छा स्थान प्राप्त कर सके। तो मित्रों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने हर एक ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।